नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों बात करने वाले हैं upsssc की लेखपाल भर्ती के परिणाम को लेकर और इसकी कट ऑफ को लेकर कि upsssc जो है इस परिणाम पर आखिर कर क्या रहा है और वो किन-किन प्रश्नों पर सभी छात्रों को पूरे नंबर दे सकता है और कोर्ट के अंदर किन-किन प्रश्नों पर केस लगा हुआ है और इसके बाद इन प्रश्नों के नंबर मिलने के बाद कट ऑफ में कितना प्रभाव पड़ेगा और किसको फायदा किसको नुकसान होगा, तो ये सभी खबरों पर इस वीडियो में चर्चा करेंगे। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती को लेकर कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कोर्ट में अंदर, कोर्ट के अंदर किन-किन प्रश्नों को लेकर झोल फंसा हुआ है। देखिए दोस्तों, एक तो प्रश्न आपका यह है कि सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है जो उत्तर प्रदेश से होकर गुजरता है। पहला प्रश्न आपका यह हो गया जो कोर्ट के अंदर फंसा हुआ है। दोस्तों दूसरा प्रश्न यह है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी योजना दुर्व्यापार और व्यावसायिक यौन शोषण के पीड़ितों के दुर्व्यापार की रोकथाम और बचाव, पुनर्वास और पुनः एकीकरण के लिए है। दूसरा क्वेश्चन आपका यह हो गया, ठीक है। और दोस्तों तीसरा क्वेश्चन आपका यह है कि सौर फोटोवोल्ट, अ, फोटोवोल्टिक सिंचाई पंप योजना के तहत छोटे और सीमांत किसान केंद्र सरकार की सब्सिडी के अलावा 1800 वाट सरफेस सोलर पंप के लिए कितने अनुदान के पात्र हैं। तो ये आपके तीन प्रश्न हैं जिनको लेकर कोर्ट के अंदर मैटर फंसा हुआ है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब आते हैं असली मुद्दे पर। तो देखिए, मैंने आपको कल एक वीडियो में यह बताया था कि upsssc दो प्रश्नों पर सभी छात्रों को पूरे नंबर दे सकता है, यानी कि फुल मार्क दे सकता है। दोस्तों ये प्रश्न दो हैं, ये तो पक्का है, लेकिन एक प्रश्न और भी है। कुल मिलाकर ये तीन प्रश्न हैं जिन पर upsssc जो है फुल मार्क्स दे सकता है और तीन में से दो तो हंड्रेड परसेंट कंफर्म है, बाकी एक पर दे या ना दे वो अभी कह नहीं सकते। दोस्तों अब सबसे बड़ी बात ये आती है कि किन-किन छात्रों को इस बात का फायदा मिल सकता है कि अगर upsssc दो प्रश्नों पर पूरे नंबर देता है। देखिए, जिन छात्रों ने इन दोनों प्रश्नों को हल नहीं किया या जिन छात्रों ने इन दोनों प्रश्नों को पहले ही गलत मान रखा है, तो उन छात्रों को भैया पूरा फायदा मिलने वाला है, ठीक है। और जो छात्र इन प्रश्नों को ऑलरेडी सही मानकर चल रहे हैं या जिन्होंने सॉल्व किया है, उनके स्कोर तो उतने ही रहेंगे जितने हैं। सपोज करो किसी छात्र ने इन दोनों प्रश्नों का आंसर या तीनों प्रश्नों का आंसर नहीं दिया पेपर में, ठीक है, तो उसको भैया फ्री के आप तीन नंबर उन छात्र को मिल जाएंगे जिसने आंसर दिया ही नहीं है, इन क्वेश्चनों का छोड़ दिया। क्योंकि आंसर देखिए आपने सॉल्व किया हो या ना किया हो, अगर upsssc किसी प्रश्न पर पूरे मार्क्स देता है तो उसके नंबर सभी छात्रों को मिलते हैं, चाहे आपने वो प्रश्न सॉल्व किया हो या ना किया हो। ठीक है, तो जिन छात्रों ने इन प्रश्नों को सॉल्व नहीं किया उनको नंबर पूरे मिलेंगे, तो उनको बहुत अच्छा फायदा देखने को मिलेगा। बाकी देखिए, मैं तो ये मानता हूं कि केवल ये भर्ती में आपका one by four negative marking है और वन बाई फोर मार्किंग में कोई भी छात्र नाइन्टी प्लस तो करके ही आता है, वो इतने सवालों को छोड़ता नहीं है। ठीक है, तो इतना बड़ा उलटफेर, इतना बड़ा हेरफेर इस कट ऑफ में आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, अगर हाँ नेगेटिव मार्किंग वन बाई टू होती तो छात्र जो है काम करता है सोच समझ के, लेकिन वन बाई फोर मार्किंग में तो छात्र जो है 92, 95, 98 तक 100 भी अटेम्प्ट करते हैं। बहुत ही कम छात्र ऐसे होते हैं जो 90 से कम अटेम्प्ट करते हैं। तो छात्र जो होते हैं वो प्रश्नों का आंसर अधिक से अधिक देने का प्रयास करते हैं। बहुत कम छात्र ऐसे होंगे कि जिन्होंने प्रश्न इनको छोड़ा होगा। ठीक है, तो इतना हेर फेर कट ऑफ में आपको देखने को नहीं मिलेगा। जो कट ऑफ पहले था बिल्कुल वही जाएगा। और आज भी मैं अब आपको बता रहा हूं, सामान्य कैटेगरी की बात करूं तो 76 से लेकर 77 के बीच, और आपका ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी की बात करता हूं तो 74 से 75 कट ऑफ आपका इतना ही रहने वाला है। और दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इन प्रश्नों के ऊपर upsssc ने बहुत जल्द फैसला कर लिया है, वरना ऐसे केस जो होते हैं प्रश्नों के, अगर आयोग अपनी तरफ से एक्टिविटी ना दिखाए, है ना, तेजपना ना दिखाए, तो ऐसे प्रश्नों पर कोर्ट में साल साल भर केस चलता है। आपने अभी देखा भी होगा कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के मामले को लेकर बहुत लंबा समय हो चुका है और वो केवल एक प्रश्न का ही मैटर था और उस एक प्रश्न की वजह से एक साल छात्रों का खराब हो चुका है कोर्ट के अंदर ही। ठीक है, तो खैर upsssc ये गलती नहीं करेगा और upsssc ने जो है अपना जवाब कोर्ट के अंदर दाखिल भी कर दिया है और आपको जो है जल्दी ये भर्ती कोर्ट से फाइनल होती हुई नजर आएगी। ठीक है, और upsssc ने केवल और केवल यही निर्णय लिया है जिससे कोई भी छात्र आगे कोर्ट में ना जा पाए कि इन प्रश्नों पर सभी छात्रों को नंबर दे दिए जाएंगे। ठीक है, जिससे आगे इस भर्ती को फंसने का प्रयास कोई भी ना कर सके। देखिए upsssc का मैं तो कहूंगा अपनी तरफ से कि upsssc का ये बहुत अच्छा फैसला है। ठीक है, upsssc अगर अपनी तरफ से पहल करता है तो बहुत भर्तियां कोर्ट जाने से बच जाएंगी। अगर upsssc अपनी तरफ से गलती नहीं करता तो भर्ती कोर्ट में फंसने से बहुत ज़्यादा बच जाती है। क्योंकि देखिए किसी भर्ती को कोर्ट में फंसाने में हंड्रेड परसेंट मैं तो कहूँगा यूपी ट्रिपल एस सी जिम्मेदार होता है। यूपी ट्रिपल एस सी की जितनी भी भर्तियां आज तक कोर्ट में गई हैं उनमें हंड्रेड परसेंट जिम्मेदारी यूपी ट्रिपल एस सी की है। यूपी ट्रिपल एस सी की जो कार्यप्रणाली है, जो विज्ञापन निकालते हैं या जो आंसर की देते हैं, कोई यूपी ट्रिपल एस सी की इसमें गलती होती है और गलती को छात्र क्यों झेलें, इसका फ़र्क छात्रों पर क्यों पड़े, तो गलती यूपी ट्रिपल एस सी की है। ठीक है, तो भैया खैर यूपी ट्रिपल एस सी ने गलती करी है तो वो अपनी गलती को सुधार रहा है और सभी को नंबर दे रहा है, जिससे आगे ये भर्ती आपकी ना फंसे। ठीक है दोस्तों, तो कट ऑफ मेरी तरफ से अब भी वही है, कट ऑफ में कोई भी बदलाव नहीं है। दोस्तों ये खबर होगी। और रही बात दोस्तों के परिणाम को लेकर, तो परिणाम आपको मेरे हिसाब से जनवरी के लास्ट में देखने को मिल जाना चाहिए। जो जानकारी मिल रही है उसके आधार पर आपको बता रहा हूँ कि जनवरी के लास्ट में यूपी ट्रिपल एस सी इस परिणाम को जारी करने की पूरी तैयारी कर रहा है। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी ही और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।